नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 26 दिसंबर मंगलवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज़ बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। भारत ने संयुक्त अरब अमीरात को पहली बार रुपए में पेमेंट किया। राजस्थान में नगरीय निकायों के उपचुनाव की अधिसूचना जारी। आज राजस्थान में इतना सस्ता हुआ पेट्रोल और डीजल। टेलीकम्युनिकेशन बिल को राष्ट्रपति की मंजूरी। नड्डा शाह का कोलकाता दौरा, वीर बाल दिवस पर गुरुद्वारे में की प्रार्थना। और अब खबरें विस्तार से। भारत ने संयुक्त अरब अमीरात से क्रूड ऑयल खरीद का पेमेंट पहली बार अपनी करेंसी रुपए में किया है। भारत ने 10 लाख बैरल क्रूड ऑयल के लिए ये पेमेंट किया है। सरकार ने जुलाई में उसके साथ रुपए में सेटलमेंट के लिए एग्रीमेंट साइन किया था। राजस्थान में उपचुनाव को लेकर एक बड़ी अपडेट है। प्रदेश के आठ नगरीय निकायों रिक्त पदों के लिए उपचुनाव की अधिसूचना आज मंगलवार को जारी कर दी गई है। इस अधिसूचना के अनुसार आज से लेकर 30 दिसंबर सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर तीन बजे तक नामांकन पत्र दाखिल किए जा सकेंगे। इन दाखिल नामांकन पत्रों की जांच नए साल की एक जनवरी सुबह साढ़े दस बजे से होगी। प्रत्याशी तीन जनवरी दो हज़ार चौबीस को दोपहर तीन बजे तक अपना नामांकन वापस ले सकेंगे। चार जनवरी को चुनाव चिन्हों का आवंटन होगा। इसके बाद 10 जनवरी को प्रातः आठ बजे से शाम के पाँच बजे तक मतदान होगा। अगले दिन 11 जनवरी को सुबह नौ बजे से मतगणना की जाएगी। शाम तक सभी प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया जाएगा। जिन आठ नगरीय निकायों में उपचुनाव होने वाले हैं, उनके नाम कुछ इस तरह से हैं। अजमेर जिले की केकड़ी नगर परिषद के वार्ड नंबर नौ, नगर परिषद बांसवाड़ा के वार्ड नंबर नौ, बीकानेर जिले की नगर पालिका श्री डूंगरगढ़ के वार्ड नंबर तीन, दौसा जिले की नगर पालिका महुआ के वार्ड नंबर चौदह, नगर परिषद धौलपुर के वार्ड नंबर इक्यावन, नगर परिषद कुचामन सिटी के वार्ड नंबर सात, पाली जिले की नगर पालिका तख्तगढ़ के वार्ड नंबर सत्रह, सवाई माधोपुर नगर परिषद के वार्ड नंबर पाँच के लिए ये उपचुनाव होंगे। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में फिलहाल तेजी दर्ज की जा रही है। आज ब्रेंट क्रूड अठहत्तर पॉइंट चौरानवे डॉलर प्रति बैरल है। इस बीच भारतीय ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने भी हर रोज की तरह आज मंगलवार को पेट्रोल और डीजल के दाम अपडेट कर दिए हैं। राजस्थान के कुछ शहरों में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मामूली उतार चढ़ाव दर्ज किया गया है। राजस्थान के अलवर शहर में आज पेट्रोल अट्ठावन पैसे तो वहीं डीजल तिरपन पैसे सस्ता हुआ है। वहीं डीजल की कीमत चौरानवे रुपये सैंतीस पैसे और पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ रुपये तेईस पैसे प्रति लीटर रही। वहीं राजधानी जयपुर में पेट्रोल एक सौ आठ रुपये अड़तालीस पैसे तो डीजल तिरानवे रुपये बहत्तर पैसे प्रति लीटर बिक रहा है। राजधानी में कीमतें यथावत रही। मंगलवार को प्रदेश के अजमेर, अलवर, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, बीकानेर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जालौर, झुंझुनू, करौली, नागौर, राजसमंद और उदयपुर शहर में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मामूली गिरावट दर्ज की गई है। वहीं बारां, बाड़मेर, भरतपुर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, चूरू, दौसा, धौलपुर, डूंगरपुर, गंगानगर, झालावाड़, कोटा, पाली, प्रतापगढ़ और टोंक शहर में पेट्रोल और डीजल की कीमत में मामूली बढ़त दर्ज की गई है।
नए टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की मंजूरी मिल गई है, जिसके बाद अब ये कानून बन गया है। अब टेलीकम्युनिकेशन कानून उस तारीख से लागू होगा जब केंद्र सरकार ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन जारी करेगी। ये 20 दिसंबर को लोकसभा और 21 दिसंबर को राज्यसभा में पास हुआ था। टेलीकम्युनिकेशन कानून में फर्जी सिम लेने पर तीन साल जेल और 50 लाख रुपए तक का जुर्माने का प्रावधान है। भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और गृह मंत्री अमित शाह 26 दिसंबर को कोलकाता पहुँचे हैं। मंगलवार को दोनों नेताओं ने वीर बाल दिवस के मौके पर गुरुद्वारा बारह सिख संगत में प्रार्थना की। भाजपा विधायक मनोज तिग्गा ने बताया कि दोनों नेता कालीघाट मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। इसके बाद आज दिन भर पार्टी की कई बैठकों में शामिल होंगे। नई दिल्ली में सोने के दामों में आज यानी 26 दिसंबर को तेजी देखने को मिली है। India bullion and jewellers association के मुताबिक 10 ग्राम सोना एक सौ सत्तासी रुपये महँगा होकर इकसठ हज़ार इकतीस रुपये पर पहुँच गया है। वहीं 18 कैरेट सोने का भाव सैंतालीस हज़ार दो सौ तिहत्तर रुपये प्रति 10 ग्राम हो गया है। चांदी में आज गिरावट देखने को मिली, ये दो सौ पच्चीस रुपये सस्ती होकर चौहत्तर हज़ार छः सौ तिरानवे रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई है। इससे पहले ये चौहत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठारह रुपये पर थी। राजस्थान सरकार उद्यान विभाग के माध्यम से प्रदेश के 3,500 किसानों को निःशुल्क सब्जी बीज किट बांटेगी। ये सब्जी बीज किट लघु सीमांत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला तथा गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले किसानों को वितरित किए जाएँगे। इनमें 3000 कॉम्बो बीज किट तथा 500 सिंगल बीज किट होंगे। कॉम्बो बीज किट के लिए 100 वर्ग मीटर तथा एकल बीज किट के लिए 500 वर्ग मीटर क्षेत्रफल होना चाहिए। एकल बीज किट में एक फसल विशेष का तथा कॉम्बो बीज किट में जिले की जलवायु और आवश्यकता के आधार पर कई सब्जियों के बीज उपलब्ध कराए जाएँगे। साल के अंतिम सप्ताह की शुरुआत के साथ ही सीकर जिले के प्रसिद्ध प्रमुख धार्मिक स्थलों में श्रद्धालुओं की आवक बढ़ने लगी है। हर दिन लाखों श्रद्धालु खाटू में बाबा श्याम के दरबार में धोख लगाने पहुँच रहे हैं। शीतकालीन छुट्टियों के चलते खाटू श्याम जी में इन दिनों भक्तों का रेला नजर आ रहा है। ऐसे में इस बार अनुमान लगाया जा रहा है कि नए साल के दिन इस बार पिछले साल के मुकाबले कई ज्यादा संख्या में भक्त खाटू श्याम जी आएँगे। वंदे भारत की रफ्तार का मजा ले रहे भारतीयों को अब अमृत भारत एक्सप्रेस का गिफ्ट भी मिलने जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 दिसंबर यानी शनिवार को दो अमृत भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी दिखा सकते हैं। कहा जा रहा है कि पुश पुल तकनीक पर काम करने वाली इस ट्रेन का सबसे ज्यादा फायदा आम आदमी और प्रवासी मजदूरों को हो सकता है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने सोमवार को जानकारी दी है कि नई ट्रेनों में एसी और नॉन एसी दोनों तरह के कोच होंगे। उन्होंने दिल्ली में पहली अमृत भारत ट्रेन का निरीक्षण किया और कहा कि ये यात्रा का समय कम करने में काफी मदद करेगी। राजस्थान में रोजगार कार्यालय में सत्यापन के बाद भी प्रदेश के तीस हजार से ज्यादा बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता नहीं मिल रहा है। इंटर्नशिप के इंतजार में हजारों बेरोजगार तो दस महीने से भत्ते के इंतजार में हैं, पर राज्य सरकार की भत्ते के लिए बेरोजगारों की तय संख्या व इंटर्नशिप से उनकी भत्ते की आस अधर में अटकी है। उस पर अब प्रदेश में सरकार भी बदल चुकी है, लिहाजा उन्हें बेरोजगारी भत्ता रुकने की चिंता भी सताने लगी है।
बारां जिले के किशनगंज में सहरिया परिवारों के कच्चे आवासों के सर्वे कार्य में लापरवाही बरतने पर किशनगंज पंचायत समिति के सत्रह बीडीओ और सात कनिष्ठ सहायकों को चार्जशीट जारी की गई। सत्रह सीसी के तहत चार्जशीट दी गई है। किशनगंज पंचायत समिति क्षेत्र की ग्राम पंचायत में प्रधानमंत्री जनजातीय आदिवासी न्याय महाअभियान के तहत कच्चे आवास वाले सहरिया परिवारों के चल रहे सर्वे में लापरवाही बरतने एवं समय पर लक्ष्य के अनुसार सर्वे कार्य नहीं करने पर पंचायत समिति के कार्यवाहक विकास अधिकारी सूर्य प्रकाश जरवाल ने ब्लॉक की ग्राम पंचायतों के सत्रह ग्राम विकास अधिकारियों, वीडियो और सात कनिष्ठ सहायकों को सत्रह सीसी के तहत चार्जशीट दी है। मनरेगा में आए दिन हाजिरी लगाने के नाम पर हो रहे फर्जीवाड़े पर नए साल से पूरी तरह से अंकुश लगाने की तैयारी शुरू हो चुकी है। झालावाड़ जिले की प्रत्येक पंचायत समिति की पांच पांच ग्राम पंचायतों में चल रहे मनरेगा कार्यों में श्रमिकों की हाजिरी अब मोबाइल पर ऑनलाइन फेस रीडिंग के माध्यम से होगी। जिले में मनरेगा कार्य में लगातार हाजिरी के नाम फर्जीवाड़े कर घर बैठे लोगों को श्रमिक दिखाकर भुगतान उठाया जा रहा था। इन्हीं अव्यवस्थाओं को देखते हुए भारत सरकार ने फेस रीडिंग हाजिरी की नई व्यवस्था की है। बिजली के नए कनेक्शन लेने वालों के लिए राहत की खबर है। अब नए कनेक्शन के लिए स्टैम्प पेपर जरूरी नहीं होगा। इसके लिए जयपुर डिस्कॉम ने आदेश जारी कर दिए हैं। राजस्थान विद्युत विनियामक आयोग के निर्देशों के बाद जयपुर डिस्कॉम ने नए विद्युत कनेक्शन आवेदन के साथ स्टाम्प पेपर की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है। वहीं तय समय पर विद्युत कनेक्शन देने के भी निर्देश जारी किए गए हैं। नए विद्युत कनेक्शन के लिए घरेलू सहित सभी श्रेणियों के उपभोक्ताओं को पहले आवेदन के साथ पचास रुपए का खाली स्टैंप लगाना पड़ता था। सीकर जिले के रिंगस सीएससी में तीन करोड़ की लागत से अलग भवन का निर्माण करवाया गया। नई बिल्डिंग में 22-22 बेड के दो वार्ड और छह बेड का आईसीयू भी तैयार है। तीमारदारों के लिए वेटिंग रूम भी है। अब ये भवन हस्तांतरण का इंतजार कर रहा है। उधर कोरोना के नए वेरिएंट ने लोगों को चपेट में लेना शुरू कर दिया है। इसके बाद भी जिम्मेदार ध्यान नहीं दे रहे हैं। इस भवन का निर्माण केंद्र सरकार ने करवाया है। ईसीआरपी दो में एनएचएम के तहत रिंगस सीएससी पर भी एक करोड़ छियासी लाख की लागत से अलग से भवन तथा उसमें 22-22 बेड के वार्ड और छह बेड का आईसीयू तैयार करवाया गया है। इसके बावजूद इसके हस्तांतरण का इंतजार है। बांसवाड़ा जिले के घाटोल विधानसभा में इस बार चुनाव में कांग्रेस प्रत्याशी नानालाल निनामा जीतकर विधायक बने हैं, लेकिन यहां पूर्व कांग्रेस सरकार में जीते भाजपा विधायक हरेंद्र निनामा अब भी अपने चौपहिया वाहन पर विधायक की प्लेट लगाकर घूम रहे हैं। पार्टी ने उन्हें इस बार टिकट भी नहीं दिया, उनके बदले मानशंकर निनामा को प्रत्याशी बनाया, जिन्हें इस बार हार का सामना करना पड़ा है। अब क्षेत्र में दो दो विधायकों की गाड़ियां घूमने से न सिर्फ आम जनता बल्कि पुलिस और ट्रैफिक पुलिस भी कंफ्यूज हो रहे हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।